दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम तीन Stocks के बारे में चर्चा कर रहे हैं। उन Stocks का हम price to earning ratio analysis करेंगे हिस्टोरिकल, यानी कि वो कंपनियां जब से लिस्ट हुई हैं। अगर किसी कंपनी का पुराना पी रेशियो देखना हो तो वो कहाँ पे देख सकते हैं, स्क्रीनर डॉट इन एक वेबसाइट है, वहाँ पे आप जो है देख सकते हैं। प्राइस चार्ट पे जाके ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ से हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए, प्राइस टू अर्निंग रेशियो ये क्लीन साइंस का है। कब का? जुलाई 2021 में जब ये लिस्ट हुई थी कंपनी, उस समय करीब 90 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड हो रहा था। तो समय दर समय आप देखेंगे कभी घटा कभी बढ़ा, लेकिन किसी कंपनी का अगर अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है, यानी कि प्रॉफिट लगातार निकल के आ रहा है और प्राइस डाउन हो रहा है किसी कारणवश, अब कारण आप सभी को पता है किस लिए, इन कंपनियों में बड़ा पैसा लगा था जब ये लिस्ट हुई थी, उस समय बुल रन था, एफ आई आईज़ ने या इंस्टीट्यूशंस ने या जो भी एच एन आई है बड़ा पैसा पड़ा था, तभी ये कंपनियां बहुत तेज़ से भागी थी। आप गौर कीजिए, जनवरी 2022 में इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो था 138 का, यानी कि सबसे हाई पे था, ठीक है। और उस समय जो अर्निंग पर शेयर था अट्ठारह रुपये, जब लिस्ट हुआ था तब कितना था, अट्ठारह रुपये। और जब ये गिरा यानी फरवरी 2022 में 85 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो रहा, लेकिन ईपीएस देखिए यहाँ पे बढ़ा बीस रुपये चौंसठ पैसे। फिर कुछ महीनों बाद अगर हम देखते हैं मई में तो पी रेशियो 82 का, अर्निंग पर शेयर बीस रुपये। फिर हम और आगे जंप कर देते हैं, अक्टूबर 2022 में आप देखिए अर्निंग पर शेयर हो गया तेईस रुपये पैंसठ पैसे का, प्राइस टू अर्निंग रेशियो 67 का। इसी प्रकार से यहाँ पे आप देखेंगे 17 फरवरी 2023 में 55 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे और जो अर्निंग पर शेयर हो गया यानी कि छब्बीस रुपये आठ पैसे। ये ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का जो है ईपीएस है। तो समय दर समय अगर किसी कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता जा रहा है और जो है स्टॉक प्राइस गिरता जा रहा है तो रेशियो उसी हिसाब से कम होता जाएगा, यानी कि वैल्यूएशन वाइज वो सस्ता होता जाएगा। अब किस प्रकार से प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकालते हैं किसी कंपनी का, हम वो आगे आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये रहा क्लीन साइंस का। अब इसमें आपको क्या ध्यान देने वाली बात है, किस प्रकार से पी रेशियो इसमें कम हुआ। 138 का आपने देखा उस समय जब ट्रेड हो रहा था सबसे हाई पे, अभी चल रहा है करीब 49 के पी रेशियो पे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी की अर्निंग्स तो बढ़ रही है लेकिन स्टॉक प्राइस उस हिसाब से नहीं बढ़ रहा है, इस वजह से पी रेशियो जो है डाउन चल रहा है। इसी प्रकार से आप देखेंगे सीडीएसएल का। सीडीएसएल का अगर हम देखते हैं जुलाई 18 में तो पी रेशियो था 27 का, अर्निंग पर शेयर था नौ रुपये पचपन पैसे का। सीधे 2020 में आ जाते हैं, यहाँ पे भी 2020 में आप समझ सकते हैं कि क्रैश हुआ था मार्केट मार्च में, और फरवरी में जो स्थिति थी थोड़ा और आगे आ जाते हैं। यहाँ पे हम नवंबर 2020 में देख रहे हैं 33 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है, ईपीएस इसका तेरह रुपये सतहत्तर पैसे। और भी अगर आगे जंप करते हैं तो जुलाई 2021 में यहाँ पे जो है तेज़ी आ गई थी बाजार में, प्राइस टू अर्निंग रेशियो 75 का था, ईपीएस था इसका 19 रुपीज़ का।
फिर आप देखेंगे जून 2022 में 37 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे, यानी कि अर्निंग पर शेयर बढ़ा उनतीस रुपये हो गया, पी रेशियो जो निकल के आया 37 का। और आज की डेट में देखते हैं 39 या 40 पकड़ के चलें, इस प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड हो रहा है। अर्निंग पर शेयर है छब्बीस रुपये। तो ईपीएस यहाँ पे देखिए ऊपर से घटा है, कम हुआ, जैसा कि आप देख सकते हैं ईपीएस कम हुआ है। हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि ईपीएस क्यों कम हुआ, क्योंकि आप देखेंगे जो इनके सर्विसेज हैं सीडीएसएल की, हम और आप जैसे लोग जुड़े हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां जो अपने कॉर्पोरेट एक्शंस होते हैं उनके सर्विसेज लेते हैं, सीडीएसएल प्लेज अनप्लेज, ये सारे अकाउंट ओपनिंग से लेके केवाईसी से लेके इनको फीस और कमीशन से काफ़ी अच्छा खासा पैसा प्राप्त होता है। तो वॉल्यूम कम आ रहा है, इस समय ट्रेडिंग भी कम कर रहे हैं लोग, तो इस वजह से इस कंपनी को थोड़ा शॉर्ट टर्म में प्रॉब्लम है। तो इस वजह से ईपीएस जो है इनका कम हुआ है लगातार। अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो था अप्रैल 2022 में उनतीस रुपये ट्रेलिंग 12 मंथ जो ईपीएस चल रहा है, और अभी देखेंगे तो छब्बीस रुपये इकतालीस पैसे निकल के आ रहा है। ठीक है, अब आईआरसीटीसी में देखिए कैसा रहा। आईआरसीटीसी में आप देख रहे हैं कि अर्निंग पर शेयर तो कम होता जा रहा है, जैसे कि अक्टूबर 2019 में मान लीजिए यहाँ पे ये लिस्ट हुई, 43 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे था, ईपीएस था उस समय तीन रुपये सत्तावन पैसे। ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे आइए 160 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो है जुलाई 2021 में जब बुल रन था, अर्निंग पर शेयर है दो रुपये उनतालीस पैसे सिर्फ। तो यानी कि इस कंपनी में इतना ज़्यादा आप सोचिए कि कहने को कह सकते हैं कि गुब्बारे में हवा भरी गई, उड़ा दिया गया। प्रॉफिट यहाँ पे कम क्यों हुआ? उस समय लॉकडाउन था और ट्रेनें बहुत सारी बंद थी कोविड की वजह से, इसीलिए आप देखेंगे जून 2021 में भी यहाँ पे काफ़ी गिरावट है प्रॉफिट में। फिर धीरे-धीरे प्रॉफिट बढ़ता गया और आप देखेंगे प्राइस गिरता गया। जब ये स्प्लिट हुआ उस समय, जब एफ I I ने काफ़ी पैसा खींच लिया, इंस्टीट्यूशंस ने काफ़ी अच्छे खासे निकल लिए, एक बबल जो क्रिएट हुआ था वहाँ ब्लास्ट हुआ, तो जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो, क्योंकि अर्निंग भी कम हो रही थी, ईपीएस भी कम हो रहा था, तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो 19 का रह गया। और अब देखेंगे आप आज की डेट में जून 2023 में तो अर्निंग पर शेयर निकल के आ रहा बारह रुपये तैंतीस पैसे, यानी कि धीरे धीरे कंपनी फिर से अपने ट्रैक पे आ गई है, धीरे धीरे अर्निंग ग्रोथ निकल के आ रही है। और प्राइस टू अर्निंग रेशियो रहा 52 का, लेकिन स्टॉक प्राइस नहीं बढ़ रहा है, अर्निंग बढ़ रही है, तो जो डिफरेंस है वो यहाँ पे कम हुआ, तो 50 के आसपास का प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है। ठीक है, तो जितना ज़्यादा स्टॉक प्राइस गिरता जाएगा उस हिसाब से और अर्निंग बढ़ती जाएगी तो वैल्यूएशन सस्ता होता जाएगा। तो ये रहे आपको पी रेशियो का किस प्रकार से आपको देखना है, आप देख सकते हैं। ये हमने हिस्टोरिकल तीनों का जब से लिस्ट हुई है कंपनियां तब से हमने दिखा दिया है। अब आइए जान लेते हैं कि प्राइस टू अर्निंग रेशियो कैसे निकालते हैं। जैसे अर्निंग पर शेयर है क्लीन साइंस का सत्ताईस रुपये अठहत्तर पैसे और स्टॉक प्राइस चल रहा है तेरह सौ चौरासी रुपये। तो जब आप डिवाइड कर देंगे सत्ताईस रुपये अठहत्तर पैसे से, तो ये जो forty nine point nine two निकल के आ रहा है, ये पी रेशियो निकल के आ जाएगा। आप डिवाइड करके देखिएगा, आप कैलकुलेटर उठाइए और जो स्टॉक प्राइस है उसको सत, उसको अर्निंग पर शेयर से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो आपको ये पी रेशियो निकल के आ जाएगा। अब देखिए स्टॉक प्राइस जो चल रहा है हम उस पर आज चर्चा नहीं कर रहे। हमने लास्ट वीडियो में जो चर्चा की थी उसमें हमने कहा था कि इस समय जो लोग क्लीन साइंस को कंसीडर कर रहे हैं वो थोड़े-थोड़े करके एक्युमुलेट करते रहें, एक समय के लिए बड़ी क्वांटिटी इसलिए बना लें कि अगर आप केमिकल सेक्टर में कोई अच्छी कंपनी चाहते हैं, न्यूली लिस्टेड कंपनी चाहते हैं, 8-10 सालों में बड़ा भयानक रिटर्न चाहते हैं, तो ऐसे बिजनेस वाली कंपनियों को लेने से चूकना नहीं चाहिए। एक साथ पैसा डालने के लिए कभी नहीं कह रहा हूँ, गिरावट कब बड़ी आ जाए कोई नहीं कह सकता, लेकिन अगर आपको 1000 रुपये से 1300 के बीच में अगर मिल रहा है तो आप इस मंदी में उठा लीजिए, आप भरते जाइए भविष्य के लिए। क्लीन साइंस का जो आप लाइफ टाइम हाई देखेंगे, अभी तो 52 वीक हाई तो यहाँ पे 1980 दिखाई दे रहा है, लेकिन लाइफ टाइम आप देखेंगे तो वो निकल के आ रहा है 2705, यानी कि अभी अगर देखा जाए स्टॉक प्राइस तो करीब करीब आधा हो गया है, है ना। प्राइस टू बुक वैल्यू 14.56 का। अभी भी देखा जाए वैल्यूएशन वाइज अन्य कंपनियों के मुकाबले महँगी तो लग रही है, लेकिन अगर आप बिजनेस को समझने की कोशिश करेंगे, जैसा कि मैं आपको बताना चाहूँगा, जब हम लॉन्ग टर्म के लिए कोई कंपनी चुनते हैं तो उसके पहले हम उसका बिजनेस देखते हैं। डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो अगर आप देखें तो सबसे पहले यहाँ पे आ जाइए परफॉर्मेंस केमिकल्स में MEHQ। इसमें इन्होंने क्या लिख रखा है, number 1 in the world and number 1 in the India. Used as polymerization inhibitor in acrylic acids, acrylic esters, super absorbents, polymers, diapers and sanitary pads में इस्तेमाल होता है। परफॉर्मेंस केमिकल्स में दूसरा जो प्रोडक्ट है BHA, जो number 1 in the world and India. तो जब नंबर 1 इन द वर्ल्ड और इंडिया आता है तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी के पास एक प्राइसिंग पावर है, जो used at antioxidants in food and feed industry. इसके बाद AP आ जाता है, used for infant food formulation, breakfast cereals and cosmetics, number 1 in the world and number 1 in the India. Stabilizer in oil industry which is TBHQ, number 2 in the world and India. HALS जो कि used in the water treatment, number 1 in the India. दूसरे फार्मा एंड एग्रो इंटरमीडिएट्स में जो इनका प्रोडक्ट है guaiacol, guaiacol second in the world, number 1 in the India. Precursor to manufacture APIs for cough syrup pharma industry के लिए, a key raw material to produce vanillin. DCC used as reagent in antiretroviral, second in the world, number 1 in the India. फिर PBQ Intermediate in agrochemical industry, second number in the world, number 1 in India. FMCG chemicals में 4MAP used in UV blocker in sunscreens, number 1 in the world and India. Anisole, precursor to perfumes, insect pheromones, pharmaceuticals, majority of anisole produced in used for captive consumption, number 1 in the world and India. तो जब इस तरीके के प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनी, अब ऐसे स्टॉक में तेज़ी कब आएगी? इन Stocks में तेज़ी तभी आएगी जब यूएसए, यूरोपियन कंट्रीज़ के जो फंड हाउसेज हैं, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स हैं, वो जब पैसा डालते हैं तो ऐसी कंपनियों को चुनते हैं जिनका बिजनेस सॉलिड होता है, जिनके व्यवसाय में मोनोपोली होती है। तो जब बड़ा पैसा आएगा तो ये कंपनियां कब किस प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे मिलेंगी वो कोई मैटर नहीं करता है। इसी प्रकार से आप सीडीएसएल का देखेंगे, अभी देखिए ग्यारह सौ तीन रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। आज तो इसमें बढ़ोतरी है पाँच परसेंट के आसपास दिखाई दे रहा है जब ये वीडियो बन रहा है करीब ग्यारह बजे के आसपास। तो साल का जो हाई है वो तो करीब साढ़े चौदह सौ है, लेकिन लाइफ टाइम हाई देखेंगे तो वो है सेवनटीन थर्टी फोर का, लो जा चुका है आठ सौ अस्सी का। तो इस बीच में जिन्होंने खरीदारी की उनको अभी अच्छा खासा मुनाफा मिल रहा है। लेकिन ये सब कंपनियां एक दो साल, एक डेढ़ साल ऐसे रखने के लिए नहीं है। अगर आपको जी भर के खरीदना है तो ऐसी कंपनियों में जिनका बिजनेस अच्छा है, मोनोपोली वाला बिजनेस है, तो ऐसी कंपनियों को आप पाँच दस साल पंद्रह साल तक के लिए रखेंगे, बहुत पैसा बना के देने वाली हैं। डिविडेंड यील्ड भी देखिए यहाँ पे डेढ़ परसेंट के आसपास का निकल के आ रहा है इस प्राइस के हिसाब से। और मार्केट कैप देखिए ग्यारह हज़ार, एक छोटी कंपनी, छोटी हो गई है, बड़ी मार्केट कैप की थी, इतनी तेज़ से भागी थी। इसी तरीके से आईआरसीटीसी को तो ज़बरदस्त भगाया गया था, आप सबके समक्ष हमने उस समय अपडेट किया था। और लेकिन आईआरसीटीसी में दो चीज़ें हैं, एक तो गवर्नमेंट की कंपनी होने की वजह से थोड़ा निवेशक बचते हैं जो रिटेल निवेशक हैं। दूसरा, अगर बाहरी जो पैसा आएगा इस कंपनी में तो मुझे लगता है आएगा, क्योंकि गाड़ियां इनकी ट्रैक पे आ गई हैं, नित नए दिन वंदे भारत ट्रेन चलती जा रही हैं, टूरिज़्म को अच्छा प्रमोट कर रही हैं, ऑनलाइन वाला बिजनेस तो अच्छा ही है, रेल पानी वाला जो इनका मोनोपोली वाला बिजनेस भी अच्छा ही है। तो इस तरीके से अब देखें इसमें धीरे धीरे अर्निंग ग्रोथ बढ़ती जा रही है, प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ती जा रही है, तो इस कंपनी को भी अच्छा खासा वैल्यूएशन मिलेगा। और नहीं भी अगर स्टॉक प्राइस बढ़ता है तो धीरे धीरे कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो गवर्नमेंट को क्या चाहिए? डिविडेंड चाहिए, भाई हमको पैसा दो, कंपनी कमा रही हमको पैसा दो, तो डिविडेंड के रूप में दो। तो क्या होगा कि इसके साथ आप जुड़े रहेंगे तो आपको भविष्य में अच्छा डिविडेंड मिलता रहेगा। लेकिन चूंकि कंपनी की सेल्स ग्रोथ भी है, प्रॉफिट ग्रोथ भी रहेगी, तो वैल्यूएशन भी मिलेगा। नहीं मिलेगा तो कंपनी का अर्निंग पर शेयर बढ़ता रहेगा, मतलब प्रॉफिट बढ़ता रहेगा तो डिविडेंड यील्ड भी बढ़ता रहेगा।
तो आपको एक समय के बाद अच्छा डिविडेंड भी प्राप्त होता रहेगा। और अगर रिटर्न बना के अच्छा दिया तो ठीक ही है, लेकिन किसी प्रकार का कोई जोखिम नहीं रहेगा भविष्य के लिए कि ये 10-15 साल 20 साल में कोई खतरा आ जाएगा। रेल का इंफ्रास्ट्रक्चर ही बढ़ेगा। अभी हमारे भारतवर्ष का तो कुछ बढ़ा ही नहीं, अभी तो काम चल रहा है, तो भविष्य में बुलेट ट्रेन चलेंगी और भी ट्रेनें चलेंगी, इस तरीके के काफ़ी मुझे लगता है कि इसका भविष्य तो उज्जवल है। बस थोड़ी वही प्रमोटर की वजह से समस्या है, लोग बचते हैं, बट कोई बात नहीं, अच्छी कंपनी है। हमने अभी जैसा कि प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी एनालिसिस किया आपके समक्ष। तो ये दोस्तों तीन Stocks के बारे में हमने चर्चा की है। ये ऐसे लोगों के लिए Stocks है जिनके अंदर पेशेंस कूट कूट कर भरा है और निसंदेह वो अच्छी कंपनियों के साथ जाना चाहते हैं, न्यूली लिस्टेड कंपनियों के साथ जाना चाहते हैं। वो कंपनियां जो बहुत अपने high price to earning ratio से गिर के अभी जो है अच्छे पी पे आ गई हैं, अगर और भी नीचे जाती हैं तो वहाँ पे ख़रीदारी का मौका मिलता है। लेकिन तेज़ी भी अचानक आएगी और अचानक जब आएगी जब बड़ा पैसा आया, क्योंकि बड़ा पैसा निकला है तो बड़ा पैसा आएगा आएगा, ठीक है। और नहीं भी आएगा तो ये कंपनियां इतनी कमा रही हैं, इतनी पावर है कि डिविडेंड भी आपको अच्छा देती रहेंगी। तो बस इसी के साथ मैं वीडियो यहाँ पे संपन्न करना चाहूँगा। आपके सुझावों का, विचारों का स्वागत रहेगा। Thank you for watching this video friends.